खबर बिलाजपूर से है जहाँ पर खाद्य मंत्री अमरजीत भागत का बयान सामने आया है नमक समय ते सभी आविश्यक खाद्य प्रदार्थ परयाप्त मात्रा में हैं उन्होंने ये साफ कहा है बाजार मूल से अधिक मात्रा में बेचने पर कारवाई की जाएगी जमाखोरी कर बाजार मूल से जादा में बेचने पर भी कारवाई होगी तो कुछ दिन पहले ही अभी नमक की कमी की अफ़ा फैली थी, जुसके बाद सरकार ने ये साथ लिया था कि ऐसी कोई फ्थती नहीं है, नमक की कोई कमी नहीं है, और अब खुद खाद्यमंत्री की तरफ से बयान सामने आया है, सुनिए किसगर राज में नमक का प्रयाप्त भंडारण है, और कहीं से भी क्राइसिस की कोई बात नहीं है, अधिक बुलने पे अगर कहीं कोई नमक बेचेगा, या कोई भी आवश्टा का वस्तु जो निधारित दर से अधिक रेट में बेचेगा, उसे किलाब सक्त दापाई दी हमारे हां गठी थे, इसके मांध्यम से लगाता है, इसमें निग्रागी की जाती है, मौनेटिंग की जाती है, और एक पोसिस रहता है कि जो दर है, वो निधारित दर पे ही बजार में समान भीके